रिश्तों और धन की कद्र एक समान करना, क्योंकि दोनों कमाना मुश्किल है लेकिन गंवाना बहुत आसान है। इन दोनों को अगर आपने ख्याल रखा तो 2025 कन्या राशि वाले लोगों के लिए यादगार और शानदार बन जाएगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं kaniya rashi 2025 Rashifal. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय साथियों, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, छोड़ो कल की बातों को, कहीं बीत न जाए रहना। कन्या राशि वालों पर या लोगों पर बात की जाए तो खास असर होने वाला है। ऐसे में क्या करना चाहिए और क्या फैसले नहीं लेने चाहिए और कौन से फैसले लेने चाहिए। भले ही आप कोई काम ना करना चाहते हो, फिर भी लोगों की वजह से आपको वो करना पड़ता है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि इस साल आपके साथ होगा कुछ ऐसा जो बदल देगा आपका भाग्य। और इसके साथ ही इस साल क्या कुछ है आपके करियर में, जॉब में, लव लाइफ और रिलेशनशिप में, किससे होगी मुलाकात, परिवार और संबंधों में कैसी मधुरता रहेगी, व्यापार हो या प्रोफेशनल लाइफ में कौन से फैसले आपके लिए शुभ रहेंगे, क्या स्टूडेंट को मनचाही सफलता मिलने वाली है, कैसा रहेगा आपके स्वास्थ्य का हाल, और ये सब कुछ जानेंगे आज इसी वीडियो में। प्रिय साथियों, सबसे पहले बात करते हैं ग्रहों के परिवर्तन की। 2025 में मोटे तौर पर 29 मार्च से शनि सप्तम भाव मीन राशि में चले जाएंगे। 14 मई से 18 अक्टूबर तक देवताओं के गुरु बृहस्पति आपके कर्म स्थान मिथुन राशि में रहेंगे और 18 अक्टूबर से 5 दिसंबर तक देवताओं के गुरु बृहस्पति आपके इनकम हाउस में कर्क राशि में जाकर उच्च राशि को जाएंगे और 5 दिसंबर से साल के अंत तक देवगुरु बृहस्पति वापस कर्म स्थान मिथुन राशि में आ जाएंगे और 18 मई से राहु छठे भाव में कुंभ राशि में और केतु ट्वेल्थ हाउस सिंह राशि में रहेंगे। इसी से हमने आपके राशिफल को तैयार किया है। मेरे प्रिय साथियों, आइए बिजनेस एंड वेल्थ से शुरुआत करते हैं। साल की शुरुआत से 4 फरवरी तक देवगुरु बृहस्पति भाग्य स्थान में रहेंगे, लेकिन वक्री रहेंगे, इसलिए आपको कर्म का दामन थामे रखना होगा और पिछले साल की या पिछली गलतियों से सीखना होगा, जिससे आप नए साल का एक रोड मैप तैयार कर पाएंगे और ये आपको बेहतर अनुभव देने वाला है। कभी भी दूसरों पर जरूरत से ज्यादा भरोसा नहीं करें और हार आपको मिलेगी नहीं, हार के बारे में सोचना नहीं, खुद की जीत के बारे में हर पल आपको आगे बढ़ना होगा। 27 जनवरी 2025 से 31 मई तक धन भाव के लॉर्ड शुक्र बिजनेस हाउस में मालवी नामक राजयोग बनाकर विराजमान रहेंगे। पैसा जोड़ पाएंगे और पैसे को सही इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे, साथ में रुके हुए पैसे को भी प्राप्त कर पाएंगे। शेयर बाजार, वायदा बाजार, जमीन जायदाद में बेहतर डील कर पाएंगे। अगर आप cosmetic, gift item, handicraft, export import, food and beverages, hotel, restaurant, spa, salon, gym से जुड़े हुए हैं तो आपको बड़े लाभ मिलने वाले हैं। मैन्युफैक्चरिंग और हेल्थ केयर सेक्टर से जुड़े हुए लोग और एक्सपोर्ट से जुड़े हुए लोगों को बड़ी डील मिलने वाली है। चौदह मई दो हजार पच-, माफ करिएगा, चौदह मार्च 2025 से 13 अप्रैल तक सेवंथ हाउस जो कि व्यापार का, उसमें सूर्य राहु का ग्रहण दोष रहेगा। इस टाइम पीरियड में थोड़ा पार्टनरशिप को लेकर अवेयर रहना होगा और कोई लीगल कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, टैक्स की लाइबिलिटी आ सकती है, कहीं रॉन्ग इन्वेस्टमेंट आपके पैसे फंसाना, नुकसान और धोखे भी करवा सकते हैं।
फाइनेंशियली आपको थोड़ा सा ऊपर नीचे का समय देखने को मिल सकता है। बिल्कुल आप पेशेंस से काम करिएगा, जल्दीबाजी मत करिएगा। छह तारीख से लेकर 22 जून तक, यानी 6 जून से 22 जून तक बिजनेस के कारक बुध आपको इस वक्त अगले छह महीने के लिए इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज देंगे और बुध स्वग्रही होकर महान भद्र नामक राजयोग बनाने वाले हैं, जिससे अच्छी डील आप क्रैक कर पाएंगे और प्रॉफिट की डील आपको विदेश या दूसरे शहर और राज्य में जाकर मिलेगी। जितना ट्रैवल करोगे इस साल उतना आपको लाभ मिलेगा। 13 जुलाई 2025 से 28 नवंबर तक शनि सेवंथ हाउस में वक्री रहेंगे, जिस वजह से iron, chemical, petrol, oil, building material, transportation, building construction, liquor, coal, property से जुड़े हुए लोगों को थोड़ा सा समझदारी से आपको काम करना होगा और जरूरत से ज्यादा भरोसा किसी पर नहीं करना। इन्वेस्टमेंट भी सावधानी पूर्वक करना होगा और छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट आपको बड़े लाभ दिलवा सकते हैं। 15 सितंबर 2025 से 2 अक्टूबर 2025 तक बुध आपकी राशि में स्वग्रही होकर फिर से भद्र नामक राजयोग बनाएंगे, जिससे बिजनेस की टैक्टिक आप सीख पाएंगे। स्पेशल ओकेजन है या फिर कोई फेस्टिवल है, उसके लिए दमदार आप काम कर पाएंगे। व्यापार में आपकी और आपके प्रोडक्ट की रेपुटेशन इंप्रूव होने वाली है। ऑब्स्टिकल हर्डल्स काफी हद तक दूर हो जाएगी, उत्साह आपके बीच में ट्रैवल करेगा। अगर आप घर में ही किसी सदस्य के साथ या पारिवारिक सदस्यों के साथ पार्टनरशिप बिजनेस करने जा रहे हैं तो बहुत समझदारी आपको दिखानी होगी, क्योंकि रिश्ते और धन जो मैंने शुरुआत में कहा था, इसे बहुत समझदारी से आपको हैंडल करना होगा। इस साल कुछ भी स्पेशल करना है तो 12 फरवरी से 14 मार्च तक, 6 जून से 28 जुलाई तक और 18 अक्टूबर से 5 दिसंबर तक ये समय आपके लिए शानदार रहने वाला है। कोई बड़े फैसले अगर आप लेने जा रहे हैं तो जितना हो सके ट्रेडिंग और ब्रोकरेज वाले लोगों को लाभ मिल सकता है। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वाले लोगों को मैन पावर और टेक्नोलॉजी की थोड़ी तकलीफ आ सकती है, इसको लेकर आप अवेयर हो जाएंगे तो मजा आ जाएगा। आइए अब बात करते हैं जॉब एंड प्रोफेशन की। साल की शुरुआत से 28 मार्च तक शनि छठे भाव में स्वग्रह होकर विराजमान रहेंगे, जिस और छठा घर जॉब का होता है, जिसपे नए साल के लिए जॉब और प्रोफेशन में करियर के नए ऑप्शंस आपको मिलने वाले हैं। रोजगार के हिसाब से औसत से आप बेहतर परिवर्तन करने वाले हैं। आप अपनी शार्प सोच, स्मार्ट तरीके से काम करने से, नपे तुले नजरिए से काम की क्वालिटी और अपनी वर्किंग एफिशिएंसी को इस साल बढ़ाने वाले हैं। 27 फरवरी से 6 मई तक दशम स्थान के लॉर्ड यानी कर्म स्थान के लॉर्ड बुध सेवंथ हाउस में राहु के साथ जड़त्व दोष बनाएंगे। इस टाइम पीरियड में आपको जॉब को बचा के रखना है और परफॉर्मेंस को बेटर करना है। हर पल यह सोचना कि कहीं मेरी जॉब ना छूट जाए, मेरे बॉस चेंज हो गए, आसपास का वातावरण चेंज हो चुका है, ये सोच रखने की बजाय आप काम को इतना बढ़िया करें कि बॉस ये सोचने पर मजबूर हो जाए कि कहीं आप जॉब छोड़ के ना चले जाएं। शानदार परफॉर्मेंस आपको दिखानी होगी और वर्क ऑफिस में आपको अपनी इमेज को भी बेहतर करना है। मार्केट की सिचुएशन को समझते हुए आपको अब काम करने की जरूरत है, अपनी स्किल और ऑरा को और हील करने की जरूरत है। 13 अप्रैल 2025 से 14 मई तक सूर्य अष्टम स्थान में विराजित रहेंगे, जिस वजह से गवर्नमेंट जॉब करने वाले लोगों को कोई फंसा सकता है, ट्रैप कर सकता है। हालांकि जॉब और कर्म स्थान से पराक्रम और लाभ का संबंध बनाएंगे, जिस वजह से आपको प्रमोशन और ट्रांसफर के चांस भी मिलेंगे। लेकिन आपके विरोधी इस टाइम पीरियड में सक्रिय रहेंगे, जो आपकी किसी गलती के लिए आपको कहीं ना कहीं दुखी करने का काम करेंगे। आप इंक्रीमेंट, प्रमोशन और सैलरी बढ़ने के बारे में कुछ मत सोचिए, सिर्फ अपने काम को बढ़िया करिए। फेवरेबल टाइम आप अपने आप ही ले आएंगे और भाग्य भी आपका साथ जरूर देगा। पुरुषार्थ का दामन थामे रहिएगा।
6 जून से 22 जून तक बुध जो कि इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज देंगे, वो कर्म स्थान में स्वग्रह होकर महान भद्र योग बनाएंगे। इस टाइम पीरियड में आप जॉब चेंज कर सकते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन और प्रोफेशनल लोगों को बेहतर डील मिलने वाली, नए क्लाइंट आपके साथ जुड़ने वाले हैं। पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को दोनों को सेपरेट रखिएगा। हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क आप अपने आप को डिजर्विंग बना ही लेंगे आगे सक्सेस के लिए, और यही समय आपको विदेश में जॉब दिलवा सकता है, दूसरे शहर और राज्य में भेज सकते हैं। 13 जुलाई 2025 से 28 नवंबर तक छठे भाव यानी जॉब के लॉर्ड शनि सेवंथ हाउस में आ जाएंगे और फिर वो वक्री हो जाएंगे, जिससे आप कोई लापरवाही मत करिएगा। लेट लतीफी, लापरवाही और आलस्य इस टाइम आपको परेशान करेंगे और पुरानी गलतियां आप दोहराने की गलती करने वाले, इससे बचना चाहिए। अगर आप इस साल वाकई में अच्छी जगह ट्रांसफर लेना चाहते, चाहते हैं, छुट्टियां लेना चाहते हैं, तो आपको काम में इतना बढ़िया ढंग से काम करना चाहिए कि आपको अपने आप ही ये दोनों चीजों का सुख मिल सके। आपको अगर कहीं जॉब ज्वाइन करनी, कुछ चेंज करना है, तो दो तीन डेट मैं आपको बताता हूं, उसे नोट कर लीजिए। 14 मार्च 2025 से 13 अप्रैल तक, 29 जून से 26 जुलाई तक और 18 अक्टूबर 2025 से लेकर 5 दिसंबर तक ये नई शुरुआत आप कर सकते हैं। शुभ और लाभकारी समय आपके लिए रहने वाला है। अब आइए बात करते हैं family life, love life and relationship की। शुरुआत में ही 27 जनवरी से 31 मई तक शुक्र जो कि मैरिटल लाइफ और लव लाइफ के लॉर्ड है, वो सेवंथ हाउस में उच्च राशि होकर मालव योग बनाएंगे। प्यार, इश्क और मोहब्बत, रोमांच, रोमांस, ट्रैवल, वस्त्र, आभूषण, गुलाब, परिवार में शांति और सुख, ये सब कुछ आपको प्राप्त होने वाला है। बस आप जितना जुबान को आराम दोगे, कड़वे शब्द नहीं बोलेंगे, उतना ही अच्छा रहेगा, वरना जुबान की वजह से आप कुछ खोने वाले हैं। रिश्ते और धन जो शुरुआत में मैंने आपको कहा था, उन दोनों को संभाल के रखना, ये स्पेशली महिलाओं के लिए हिदायत दे रहा हूं। दुनिया में रिश्ते और नाते भली प्रकार से निभाते हुए परिवार की खुशियां पाई जा सकती, छोटे या बड़े त्याग महिलाओं को करने होंगे। स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा पारा महिलाओं का स्पेशली कमजोर रहेगा। यहां पर 29 मार्च से शनि सप्तम भाव में रहेंगे और ये संतान सुख और संतान से सुख और घर में शुभ और मांगलिक कार्य इस टाइम हो सकते हैं। फैमिली लाइफ में जिंदगी में कोई नया मोड़ आएगा और रिश्तों में समझ और ट्रांसपेरेंसी आप बेहतर कर पाएंगे, जिससे रिश्ते आपके फेवर में हो सकते हैं। 29 मार्च 2025 से 17 मई तक सेवंथ हाउस में राहु शनि का श्रापित और पितृदोष रहेगा। ये टाइम पीरियड परिवार में ईर्ष्या करने वाले लोग झूठे लांछन आरोप दे सकते हैं। अगर इस ट्रैप में महिलाएं फंस गई तो आप अपनी जो इमोशनल हेल्थ है उसे खराब कर बैठेंगे और जो प्रभाव आपने जमा रखा है वो आप खराब कर बैठेंगे। इस टाइम पीरियड में अपनी काबिलियत को बेहतर करना है और जितना हो सके एक कान से सुनिए और दूसरे कान से निकाल दीजिए। इसी से आप आगे चल पाएंगे और सिचुएशन को बेहतर करके आप अपना इंप्रेशन जमा पाएंगे। वरना ये राहु शनि आपको कहीं के दुखी करने वाले आसपास के लोग आपके दुख से ज्यादा सुखी होते हैं। 14 मई 2025 से 18 अक्टूबर 2025 तक देवताओं के गुरु बृहस्पति कर्म स्थान में विराजित रहेंगे और यहां पर ये घर में शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए आपके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी आ सकती है। हालांकि सेवंथ हाउस से 4-10 का संबंध है, भाई बहन और कुटुंब जनों के साथ आपको संबंध सुधारने होंगे, जीवन साथी के साथ ट्रांसपेरेंसी रखनी होगी और सबसे ज्यादा अपनी इमोशनल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ पर ध्यान देना पड़ेगा।
तब जाकर नेगेटिविटी दूर कर पाएंगे और वाद विवाद से भी आप बाहर निकल पाएंगे। आपके भीतर भी इस टाइम पीरियड में थोड़ी ईर्ष्या का भाव ज्यादा आएगा। 2 नवंबर 2025 से 26 नवंबर तक शुक्र का सेवंथ हाउस से षडाष्टक दोष रहेगा। ये टाइम पीरियड आपका लव पार्टनर को लाइफ पार्टनर बनाने के लिए गलत साबित होगा और लाइफ पार्टनर के साथ ये चैलेंजिंग रहेगा। हो सकता है कोई और अट्रैक्शन हो जाए, किसी और प्रकार की चीजों से आप जुड़ जाएं। मैच्योरिटी की कमी रहेगी और सकारात्मक सोच की भी कमी रहेगी। इससे अगर आप बच गए तो निश्चित मानिए कि ये 2025 आप अपने लिए यादगार और शानदार बनाने वाली है। बात करते हैं स्टूडेंट एंड लर्नर्स की। साल की शुरुआत से 13 मई तक देवगुरु बृहस्पति भाग्य स्थान में विराजित रहेंगे, जो नवमी दृष्टि से पढ़ाई के घर को देखेंगे। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर, लॉ और मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रहे हैं तो पुरुषार्थ आपके काम आने वाला है। मनचाही जगह पर पढ़ाई भी हो सकती है और पढ़ाई के साथ जॉब और ऑनलाइन कुछ काम कर पाएंगे। एक्स्ट्रा लर्निंग, एक्स्ट्रा अर्निंग आपकी क्रिएट कर सकती है। सही दशा और दिशा दोनों ही देवगुरु बृहस्पति आपको देने वाले हैं। 29 मार्च 2025 से पंचम भाव यानी पढ़ाई के घर के लॉर्ड सेवंथ हाउस में विराजित रहेंगे और ये रहेंगे शनिदेव। इससे पराक्रम और लाभ का संबंध बनेगा। इस टाइम पीरियड में अगर कोई एग्जाम है तो आप बेहतर परफॉर्मेंस दे पाएंगे और अगर छुट्टियां हैं तो अदर करिकुलर एक्टिविटीज में भाग लेकर आप बेहतर प्रिपरेशन कर पाएंगे। आलस्य, लेट लतीफी, लापरवाही और ओवर कॉन्फिडेंस इस साल आपके लिए विलेन का रोल प्ले, प्ले करने वाले हैं। इस पर आपको जरूर ध्यान देना चाहिए। अपने डे, वीक, मंथ और ईयर को डिजाइन करके चलना चाहिए और हमेशा जब भी मौका मिलता है उस पर चिंतन मंथन करें कि पहले जो आपने टाइम टेबल बनाया था उसका क्या हुआ है। अगर आपको लगता है कि घर में पैसे की किल्लत है और आप बाहर पढ़ाई करने नहीं जा सकते तो ऊपर वाले पर अपनी मेहनत पर विश्वास रखिएगा, आपको स्कॉलरशिप या कोई भी ऐसी मदद मिल सकती है। 2 अप्रैल 2025 से 6 जून तक मंगल इलेवंथ हाउस में विराजित रहेंगे, जो सातवीं दृष्टि से पढ़ाई के घर को देखेंगे। जो लोग एविएशन में जाना चाहते हैं, इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, मास मीडिया कम्युनिकेशन के फील्ड में जाना चाहते हैं या फिर होटल मैनेजमेंट करना चाहते हैं और कोई भी ऐसा काम जो फिल्म इंडस्ट्री, मीडिया लाइन से जुड़ा हुआ है, IT profession है, उनकी मेहनत रंग लाएगी। और जो लोग पायलट बनना चाहते हैं, कैबिन क्रू बनना चाहते हैं, समझ लीजिए ये काम तो आपका हो गया। स्पोर्ट्स पर्सन और आर्टिस्ट को फेमस बनने का काम ये प्लैनेट्स करने वाले और आपकी जो किस्मत है वो आपको परवान चढ़ाने वाली है। 13 जुलाई 2025 से 28 नवंबर तक शनि सप्तम भाव में वक्री हो जाएंगे और शनि पढ़ाई के घर के लॉर्ड है। वो पुरानी गलतियों को आप दोहराएंगे। विघ्न और बाधाएं इस टाइम पीरियड में आ सकती है। पुलिस, फौज, प्रशासन और एडमिन सर्विसेज या कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपको डबल और ट्रिपल मेहनत करनी होगी। घर में मौका नहीं मिलता तो कहीं कमरा लेकर पढ़ाई करिए। इंटेलेक्चुअली सोचना होगा और हाई लेवल की सोच रखनी होगी। स्मार्ट स्टडी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपके लिए काम करवा सकती है, लेकिन कुछ पुरानी गलतियां आप करके कुछ नंबरों से रह जाएंगी। एडवांस में बता रहा हूं, तो इस पर आपको ध्यान देना चाहिए। किसी नए कोर्स की शुरुआत करना है, कहीं एडमिशन लेना है, वीजा के लिए अप्लाई करना है, कंपटीशन की तैयारी करनी है, कोई भी एग्जाम या इंटरव्यू के लिए आपको समय चाहिए तो वो समय आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले 27 फरवरी से 6 मई तक, दूसरा 6 जून से 28 जुलाई तक, 16 अगस्त से 16 सितंबर तक और 11 नवंबर से साल के अंत तक ये टाइम पीरियड आपके लिए सेल्फ स्टडी हो, कोई सबमिट करना है, फॉर्म भरना है, वीजा या जॉब के लिए अप्लाई करना है, ये समय आपके लिए शुभ रहेगा। अब बात, अब आइए बात करते हैं सेहत और ट्रैवल प्लान की। इस साल मनचाही जगह पर आपको यादगार और शानदार ट्रैवल करने के मौके मिलने वाले, चाहे वो देश हो या विदेश में हो। साल की शुरुआत से 28 मार्च तक शनि छठे भाव में विराजित रहेंगे। पुराना रोग वापस आ सकता है और एक बार में नहीं, दो चार अलग अलग डॉक्टर चेंज करके भी आप बेहतर रिजल्ट नहीं प्राप्त कर पाएंगे। योग और प्राणायाम पर ध्यान देना चाहिए और अगर ट्रैवल कर रहे हैं तो वैल्यूएबल चीजों को ध्यान रखिए। अपने लक्ष्य बनाकर चलोगे तो अच्छा रहेगा, तो नहीं तो इस साल आपको मेडिकल एक्सपेंडिचर ज्यादा देखने को मिलेंगे। यात्राओं का आनंद लेना है तो उसे डिजाइन करने की कोशिश करिए। ज्ञात हो या अज्ञात शत्रु आपके डेवलप होने वाले, इससे आपको कोई नुकसान वो पहुंचा सकते हैं। 13 अप्रैल से 14 मई तक ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड सूर्य का ट्वेल्थ हाउस से नवम पंचम राजयोग रहेगा। इस टाइम पीरियड में आप विदेश यात्राएं, दूसरे शहर और राज्य में यात्राएं कर सकते हैं और शत प्रतिशत अगर अपने जो पुरुषार्थ अगर आपने किया तो आपको यादगार और शानदार परिणाम मिलेंगे। 14 मई 2025 से 18 अक्टूबर तक देवताओं के गुरु बृहस्पति नवमी दृष्टि से छठे भाव को देखेंगे। इस टाइम पीरियड में आपकी जो रोग की जो क्षमता थी या रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो बेटर हो जाएगी। माता पिता और इन लॉज को लेकर, सेहत को लेकर थोड़ी परेशानी आपको होने वाली है। शुरुआत माफ करिएगा, 13 जुलाई से 28 नवंबर तक छठा भाव जो कि जॉब का होता है, छठा भाव हमारे सेहत का होता है, कर्जे का होता है और साथ में दुश्मनों का होता है। वो शनि सप्तम भाव में वक्री हो जाएंगे और दो बारह का संबंध बनाएंगे। अगर आपकी गाड़ी में कोई देखरेख नहीं की है, टूट फूट है, कोई खराबी है, उससे दुर्घटना के चांस बनेंगे। किसी और की गाड़ी आप चलाने की कोशिश मत करिएगा। पेट से संबंधित और लीवर किडनी की तकलीफ होना और राहु शनि भी बीच में साथ में होने वाले, जिस वजह से आप अगर कोई नशा करते हैं तो लीवर किडनी की प्रॉब्लम होना या फेफड़े की तकलीफ आपको परेशान कर सकती है। अब कन्या राशि वाले लोगों के लिए यादगार और शानदार 2025 कैसे बने, इसके विशेष उपाय। सुबह श्री गणेश जी को बुधवार के दिन या रोजाना दूर्वा अर्पित करिए, गुड़ का भोग लगाइए। रोजाना ओम गंग गणपति नमः 11 बार जाप करके घर से निकलिए, रिद्धि और सिद्धि प्राप्त होगी। हर चौथे महीने 4 नारियल बहते जल में, बहते जल में प्रवाहित करिए। बुध यंत्र अपने गले में धारण कर सकते हैं और घर में भी स्थापित कर सकते हैं। बुधवार का व्रत करें और हर बुधवार या किसी भी बुधवार को हरे मूंग, हरे वस्त्र, पन्ना, कांसे के बर्तन, केसर, कस्तूरी, पंचरत्न और धार्मिक पुस्तकों का दान करना आपके लिए इस साल में शुभ रहेगा। हमने हर राशि के लिए लकी पेंडेंट तैयार किया है, जिसे जोधपुर कार्यालय से प्राप्त करके आप गले में धारण कर सकते हैं, बाजू में पहन सकते हैं या पर्स या वॉलेट या मंदिर में रख सकते हैं। इस साल भाग्यशाली रंग आपके लिए लाइट और डार्क ब्लू है, येलो और व्हाइट कलर आपके लिए शुभ रहेंगे। आपके लिए जो भाग्यशाली धातु है वो सोना और चांदी दोनों रहेंगे। भाग्यशाली नंबर आपके लिए 5, 6, 14 और 24 रहेंगे। अगर इनका अनुसरण करते हैं तो निश्चित मानिए ये साल आपके लिए यादगार और शानदार हो सकता है। प्रिय साथियों, आप उससे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं।
प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।
आज को कल से मिलाती है कुंडली, आज ही कल का हाल बताती है कुंडली। जब अथक परिश्रम के पश्चात भी बना रहे अभाव, परेशानियां और बाधाएं बदले आपका स्वभाव। अपनी भावी समस्याओं को समय पूर्व ही जान जाएंगे, ना केवल जानेंगे पर समाधान भी पाएंगे। तब कुंडली बनवाकर इन सभी से निजात पाएं। कौन मित्र है और कौन है शत्रु? जीवन साथी में ढूंढते हो प्रेम या प्रेम में ढूंढते हो जीवन साथी? शिक्षा, करियर, नौकरी हो या व्यवसाय, पद उपलब्धि और कैसे मिलेगा सम्मान। कुंडली भविष्य का प्रवेश द्वार है और समस्याओं के समाधान का आधार है कुंडली। आपके भविष्य का दर्पण है कुंडली। समाधानों के द्वारा दुखों का अर्पण है कुंडली। जन्म कुंडली में शरीर के सभी अंगों का विचार तथा उनमें होने वाले रोग या विकारों का विचार कुंडली के भिन्न-भिन्न भावों से किया जाता है। आप में सभी प्रतिभाएं विद्यमान हैं, फिर भी आप असफल क्यों हो रहे हैं? इन सभी बातों के बारे में जानने के लिए आप भी जरूर करवाएं कुंडली विश्लेषण।